कट दोस्तों पानी जीवन का ये महत पूर इसा है हमारे जीवान हमारी बोड़ी की बहुत बड़ी नीड है जो plenty हम पीते हैं कहीं लोग ग्रियॉट आपेते हैं को बोरिंग का पानी हैं ऐसे हमारी जाओ दो पानी है तो अगर मैं चाहूंगा अरूंजी लगर आप इसे दिखाएंगे तो दोनों पानी विल्कुल साप सुत्रे हैं एक कलर के हैं इसके अंदर कितने हैं पार्टिकल्स हैं हमारे लिए हान फुन हैं सैद हमारी आखें इसको देख भी न पाएं तो जीवन में सबसे बड़ी ज्यादा बिमारिया जो आती है वो पानी के थुरू आती है तो पानी के अंदर जो पीडियस का लेवल है या उसका पीएच लेवल है वो सामान्य में होना चाहिए आए मैं आपको एक शांदार मैं वेस्तीज के बारे में अगर बात करूं तो हमारे पास जो आरो है सार्व का एक शांदार इंटरनेशनल ग्रैंड है जो आपके पानी को सुद्ध बनाता और आपके सरीर को हमेसा सौस्त रखता है यह इलेक्ट्रोलाइजर और इलेक्ट्रोलाइजर को मैंने दोनों पानी के अंदर डाला है इसके अंदर जितने भी केमिकल्स हैं जो हांफूल है हमारी बोडी के लिए वह आपको अपनी आखों से दिख जाएंगे कि इस पानी को पी करके कैसे हम और हमारा परिवार बिमार परता है पानी दोनों है मिनरेल वाटर यह आरो का पानी है और एक नॉर्मल पानी है जो आम जनता पूरे दिन पीती है तो इन्सान खाने पीने दौलत पर बहुत पैसे करच करता है बड़ अगर आप अपने जीवन में पानी के ओपर थोड़ा पैसा कर ने तो आप अपने और अपने परिवार की ज कलता दिख रहा होगा और एक पानी बिल्कुल नॉर्मल है जबकि पानी एक जगे से मैं आपकी तसली के लिए इसको बंद कर देता हूं तहीं आपको लगे कि इस के अंदर इस रॉड में कुछ अलग है तो मैं आपके सामने ही इस रॉड को चेंज कर देता हूं इसको इसमें क कर देता हैं अगेन मैंने इसको कर दिया आप इसकी अपनी आँखों से तसली के रूप में देखिए कि हम क्या पी रहे हैं और अपने बच्चों को क्या पिला रहे हैं यह इतना ज्यादा खराब है कि आदमी का जीवान ही आधा कर दे तो वेस्टीज का सार्प वाडर प्रिफ करें अब आपको मैं कहना चाहूंगा अगर यह पानी आप रोज रोज पीते हो अगर मैं बोलूं कि अब पी लीजिए तो क्या यह संभव होगा पीना